उत्तर प्रदेश की मंडियों में चालू वर्ष में धान की अच्छी कीमत मिलने से किसान खुश हैं। मंडी में धान लेकर पहुँच रहे किसानों के चेहरों पर फसल के अच्छे दाम मिलने की खुशी देखी जा सकती है। धान की 1509 प्रजाति सैंतीस सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल पर बिक रही है। वहीं बुलंद क्षेत्र में बड़ी संख्या में किसान धान की खेती करते हैं। धान की फसल किसानों की आय का मुख्य स्रोत है। सिकंदराबाद अनाज मंडी में धान लेकर पहुँचे किसानों ने कहा कि इस वर्ष बारिश कम होने के कारण धान की लागत बढ़ गई है, लेकिन धान की अगेती प्रजाति 1509 के गत वर्ष के अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल के मुकाबले इस वर्ष प्रति क्विंटल सैंतीस सौ अस्सी रुपये मिल रहे हैं। भविष्य में और भी दाम बढ़ने की फिलहाल संभावना है। लागत अधिक आने के बावजूद भी मंडी में दाम अच्छे होने के कारण उन्हें लाभ हो रहा है। फसल के अच्छे दाम मिलने से फिलहाल किसानों में खुशी का माहौल है। इस बार जिले में नब्बे हजार हेक्टेयर से अधिक भूमि में धान की फसल उगाई गई। इस बार बारिश कम होने के कारण किसानों ने किसी तरह फसल पकाकर तक पहुँचने का काम किया। अब रुक रुक कर जगह जगह हो रही बारिश के चलते किसानों को अपनी फसल की चिंता भी सता रही है। जिले की मंडियों में इस बार धान का रेट अच्छा मिलने से भी किसानों को आस है कि इस बार दाम अच्छा ही रहेगा, जबकि पिछले साल धान का रेट दो हजार रुपये के आसपास था और किसानों को अपनी उपज का दाम नहीं मिल सका था। जिले में बासमती धान की ही सबसे ज्यादा खेती की जाती है। वहीं मंडी में धान की अगेती प्रजाति एक सितंबर से पहुँचनी शुरू हो गई थी। एक सितंबर को अठारह क्विंटल धान मंडी पहुँचा, जिसके बाद से लगातार किसान मंडी में अपना धान बेचने के लिए पहुँच रहे हैं और सोमवार तक मंडी के आड़ती पैंतीस क्विंटल धान की खरीद कर चुके थे और किसानों को अच्छे भाव मिलने की खुशी में किसानों का कहना है कि आगे भी भाव में तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, market times TV.